हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा छः विज्ञान की Worksheet 27 हल करेंगे, जो कि 22 जनवरी 2021 की है। आज की वर्कशीट का विषय है सजीव एवं उनका परिवेश। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। जीवों की विशेषताएं। क्या हमें सभी जीवों में हमेशा निश्चित रूप से सजीवों के लक्षण दिखाई देते हैं? हम सभी जानते हैं सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। उनमें श्वसन, उत्सर्जन, उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया, प्रजनन, गति एवं वृद्धि तथा मृत्यु होती है। आइए करके देखते हैं। उपरोक्त अंकित सजीवों की विशेषताएं क्या हमें हमेशा दिखाई देती हैं? इस पर समझ बनाने के लिए नीचे दी गई गतिविधियां करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर गतिविधियां दी गई हैं। गतिविधि एक, आवश्यक सामग्री बीज जैसे राजमा, चना, मूंग, गेहूं आदि। गतिविधि के चरण। पहला, उपरोक्त दिए गए बीजों के न होने पर जो भी बीज आपके रसोई घर में हैं उन्हें ले लीजिए। दूसरा, सजीवों की विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए इन बीजों का अवलोकन करिए। अब यहाँ पर प्रश्न दिया गया है, अवलोकन के बाद बीजों को किस वर्ग में रखेंगे, सजीव या निर्जीव, और क्यों? तो इसका उत्तर लिखेंगे, बीजों को निर्जीव वर्ग में रखेंगे क्योंकि उनमें सजीव जीवों के कोई गुण नहीं है। चलिए गतिविधि दो करते हैं। आवश्यक सामग्री बीज, राजमा, चना, मूंग, गेहूं आदि। गतिविधि के चरण। पहला, उपरोक्त दिए गए बीजों के ना होने पर जो भी बीज आपके रसोई घर में हैं उन्हें ले लीजिए और एक रात के लिए पानी में भिगो कर रखिए। दूसरा चरण, बीजों में से पानी को निकालने के बाद उसे सूती कपड़े में लपेटकर दो दिन के लिए रख दीजिए। अब प्रश्न दिया गया है, बीजों पर से सूती कपड़े को हटाने के बाद आपने क्या अवलोकन किया? तो इसका उत्तर लिखेंगे, बीजों पर से सूती कपड़ा हटाने के बाद हमने देखा कि बीज अंकुरित हो चुके हैं। अब प्रश्न दूसरा है, अवलोकन के बाद बीजों को किस वर्ग में रखेंगे, सजीव या निर्जीव, और क्यों? तो इसका उत्तर लिखेंगे, बीजों को सजीव वर्ग में रखेंगे क्योंकि उनमें विकास हुआ है जो सजीव जीवों का गुण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरिए। पहला, जमीन पर उगने वाले पौधों को डैश कहते हैं, तो यहाँ लिखेंगे स्थलीय वनस्पति।
दूसरा, पानी में उगने वाले पौधों को डैश कहते हैं, तो यहाँ लिखेंगे जलीय वनस्पति। तीसरा, भिन्न परिवेश में रहने के लिए योग्य बनना डैश कहलाता है, तो यहाँ लिखेंगे अनुकूलन। चौथा, सभी सजीव डैश करते हैं, कुछ अंडे देते हैं, कुछ बच्चे देते हैं और कुछ बीज उत्पन्न करते हैं, तो यहाँ खाली स्थान में लिखेंगे प्रजनन। अगला करते हैं, प्रश्न समूह में से विषम अलग को चुनें, अपने उत्तर का कारण बताएं। तो यहाँ पर आपको जो विषम सबसे अलग है समूह में उसके बारे में लिखना है और कारण भी बताना है। पहला, मेज, बिल्ली, कुर्सी, पेन। तो यहाँ बिल्ली पर गोला लगाएंगे, बिल्ली सबसे अलग है क्योंकि बिल्ली सजीव है और बाकी निर्जीव हैं। उसके बाद ऊंट, शेर, बाघ, सियार। इसमें ऊंट सबसे अलग है क्योंकि बाकी मांसाहारी हैं और ऊंट शाकाहारी है। अगला, आम, सेब, अंगूर, कैक्टस। तो यहाँ कैक्टस पर गोला लगाएंगे, कैक्टस सबसे अलग है, विषम है क्योंकि कैक्टस पौधा है और बाकी फल है। मछली, मुर्गी, कुत्ता, सुअर। तो यहाँ मछली पर गोला लगाएंगे, मछली सबसे अलग है क्योंकि मछली जल में रहती है, मुर्गी, कुत्ता, सुअर स्थलीय प्राणी है। कमल, गुलाब, सूरजमुखी, चमेली। तो यहाँ कमल पर गोला लगाएंगे, कमल सबसे विषम अलग है क्योंकि कमल पानी में उगता है, बाकी मिट्टी में उगते हैं।
तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.